So hello guys welcome back to my channel again it's Abby Bonsai here. So guys बहुत दिनों से मैं Bonsai ग्रो कर रहा था, बहुत सारे अलग अलग प्लांट्स ग्रो कर रहा था बट रिसेंटली मैंने एक या दो महीने पहले सोचा कि अभी इसको और भी थोड़े अच्छे से किया जाए और मैंने कुछ ट्राई किए हैं नई चीज़ें जो Bonsai तो नहीं है बट देखने में बहुत ही प्यारे लगते हैं, वो है succulents. तो succulents मैंने ग्रो करने का डिसाइड किया और मुझे अच्छा भी लगा ग्रो करके। तो मैं, मेरे पास कुछ succulents है जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो चलिए गाइस देखते हैं मेरे कुछ succulent plants.
इसमें succulent के बारे में आपको एक बात बता दूं कि ये जो आपको एक फ्लावर जैसा दिख रहा है ये एक फ्लावर नहीं है, क्योंकि succulent के पत्ते ही ऐसे शेप के होते हैं जिसकी वजह से वो फ्लावर जैसा दिख रहा है। क्योंकि ये फ्लावर नहीं है तो इसको आप पेटल मत समझिएगा, ये एक पत्ता है जिसकी वजह से फ्लावर की तरह दिख रहा है। तो गाइस succulent का दूसरा सबसे अच्छा बात है कि ये अपने लीफ के अंदर वाटर स्टोर करके रखते हैं, जिसकी वजह से आप इनको हफ्तों तक भी अगर पानी ना दें तो ये भी बहुत अच्छे से सर्वाइव कर जाएगा। जैसे अगर आप कहीं छुट्टी वगैरह पे चले गए और आप सोच रहे हो कि मेरे succulent को किसी ने पानी नहीं दिया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका सॉइल बहुत अच्छा सा ड्रेन भी हो गया, सूख भी गया, ड्राई भी हो गया, तो भी ये सर्वाइव कर जाएगा बिना पानी के कई दिनों तक। तो गाइस क्योंकि succulent एक डेजर्ट प्लांट है तो इसका जो सॉइल होगा वो बहुत ही वेल ड्रेन होना चाहिए, Bonsai जैसा ही होना चाहिए कि इसमें कहीं भी वाटर स्टोर नहीं होना चाहिए। अगर वाटर स्टोर हुआ तो उसमें फंगल इन्फेक्शन का प्रॉब्लम हो सकता है, जिसकी वजह से आपके succulent गल भी सकते हैं, सड़ भी सकते हैं। सो गाइस इसके सॉइल के ऊपर मैं बाद में एक बार video बनाऊंगा, क्योंकि अभी मैंने इसके सॉइल अच्छे से मिक्स किए नहीं है, मैंने इसको नॉर्मल ब्लैक सैंड में ही रखा हुआ है। गाइस succulent एक डेजर्ट प्लांट है तो इसको बहुत ही ज़्यादा सनलाइट पसंद है, बट इसकी बहुत एक अच्छी खासियत ये भी है कि ये इंडोर भी बहुत अच्छे से ग्रो कर जाएगा, जहाँ पे आप इसको थोड़ा सा भी सनलाइट ना दें। सो गाइस थोड़ा सा भी सनलाइट ना देने का ये मतलब नहीं है कि आप इसको कोने में अंधेरे में रख दीजिए, इसको आप नॉर्मल बैल्कनी में या अपने खिड़की पे रख सकते हैं, जिससे ये बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो इसको पूरा सनलाइट भी दे सकते हो और चाहे तो आप नॉर्मल लाइट में भी आप इसको रख सकते हो। और गाइस succulents की बहुत ही सबसे अच्छी बात यह है कि ये अपने लीफ से दोबारा ग्रोथ कर जाते हैं। अगर आपका इसका एक लीफ मिल जाता है तो आप उस लीफ को रख दीजिए सॉइल में ही, कुछ दिनों बाद उसी लीफ में से न्यू ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस ये भी मैंने ट्राई किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि इस वाले succulents के मैंने कुछ लीव्स कलेक्ट किए हैं और उसमें से मैंने कितने अच्छे सारे ग्रोथ किए हैं। तो गाइस आप एक succulent खरीदिए और उसमें से बहुत सारे आप succulent बना सकते हैं। इसके ऊपर भी मैं फ्यूचर में एक video बनाऊँगा। सो गाइस अभी के लिए मैं सिर्फ आपको ये दिखा रहा हूँ कि मेरे पास कौन सा succulents है और उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दे रहा हूँ मैं आपको। सो गाइस अगर आपको ये video अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you guys for watching.